कि अज़ाइब करें के अंड्रोइड वर्जन की शुरुआत कहां से हुई थी तो सबसे पहला नाम इसमें आता है जे अंड्रोइड कपकेक का ये थर्ड वर्जन था एंड्रोइड का और इसमें आप गूगल के मेजर ऑपरेटिंग सिस्टम को रिलीज को देख सकते हैं इसमें अंड्रोइड पावाड हैंड्शेट जो की 2009 से इसकी शुरुआत हुई थी अब ये सपोर्ट नहीं करता है अंड्रोइड मूबाइल में एंड्रोइड वन पाइंट न्यू फीचर स से लेस्ट था इसमें ऑन स्क्रीन कीबोर्ड ब्लूटूस सपोर्ट और इसी के साथ युवाई चेंजेस का इंप्रूब्मेंट भी अच्छा हुआ था और इसमें सेब्राल गूगल एप्स का मेनेजमेंट भी दिखाए गया था हम बात करेंगे अंड्रोइड डोनट की जो कोड़े ओ्डियट स्पोट भी मिलने लगा ता आप यह वी मोई मोड़ों में यह वर्ड़न भी सपोर्ट नहीं करता है कर दॉन Android Eclayers का इसका नमबर आता है इस Android Eclayers के बारे में आप सब नहीं सुना होगा इसका नाम क्यों कि अदिखतर लोगों नहीं सुना होगा ज्यों कि Google के द्वारा ही डवलप किया गया था अक्टॉमबर 26 2009 को इस रिलीज किया गया था इक लेर्स में बहुत ही ज्यादा सब्वोटिंग चीजें आ गए थी जैसा केमरा एप्स के नाए नाए फीचर इसमें डिजिटल जूम सीन मोड वाइड बैलेंस का लाल एफेक्ट फोटो गैलरी एपस में बहुत ज्यादा फोट को बहुत ही अच्छा कमपर्टेबल चीज मिल गई थी इसके बाद एंड्रोइट वर्जन की सिक्स्त अपडेट आ गए जिसका नाम था एंड्रोइट फोयो जो कि गूगल के दोरह डवलप किया गया था जिसको वर्जन 2.2.3 नाम दिया गया था और यह गूगल का सिक्स्त वर्जन था इसमें फ्रोयो रिलीज हुआ था तो इसमें यूएजवी गैदरिंग और वाइफाई सपोर्ट इसमें हो गया था इसमें एंड्रोइट क्लावड टो डिवाइस सपोर्ट भी आ चुका था तो कि एंड्रोइट सी डूट सी टूट डी एम सर्विस डिवाइस मेसेजिंग इसके अलावा इसमें बहुत सी और चीजह में इंक्लूड हों थी इस पीड में मोरी प्रफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन एडिशनल एप्लिकेशन इस पीडियो प्रूमेट जावा सपोर्ट में मोस्ट इंपार्ट इंट्ली एड़ोप फ्लेश सपोर्ट आपको इसमें मिलने लगा था अपडेट मार्केट एप्लिकेशन जो कि अप गूबल प्लेश स्टोर से अपडेट इसमें रेड़ आली मिलने लगी ती प्लूट तो यही सब फीचर इसमें इंप्लूड हुए थे इसके बाद आता है नमबर एंडॉइट गेंगरवर्ट का जो की सेवन्त अपडेट थी एंडॉइट की गूगल के दौरा जो की 2010 में रिलीज हुआ था इसमें आपको NFC सपोर्ट और SIP सपोर्ट इसे मिला था जो की बहुत ही फास्टर सिस्टम बना दिया गया था फास्टर टु यूज इसमें पावर एपीशियंट और सभी चीजें इसमें इंप्लूट की गई थी कलर स्कीम जो की ब्लैक बैट ग्लाउंड के साथ इसे की बिवेड़नेस पॉंट्रेश्ट और नोटेकेशन बार बहुत इजली आप देख सकते थे इसमें काफी ज्यादा इंप्रूब्मेंट इजियर नेगिवेशन और सिस्टम कंट्रोल जो की बहुत ही जरूरी अब इसके बाद नाम आता है अंड्रोइड हनी कॉम का जो की एड़् वर्जन था गूगल की तरफ से टबलप किया गया था 2011 में जो इस्पेशली बनाए गया था टैबलेट के लिए क्योंकि इसमें लार्जर स्क्रीन साइज सपोर्ट था जो टैबलेट के लिए बहुत ही जरूरी होता है इसमें गैलरी एप्स में अब आप एलबम में कोई भी फोटो किया गया था जो कि मल्टि टास्किंग के लिए ज़रूरी था अब इसके बाद नंबर आता है अंड्रोइड आइस क्रीम स्टेंडविच जो की हूगल के दवारा डवलप किया गया था उसे रिलीज किया गया था क्टुमबर 19 2011 को जो कि सिंप्लिफाई और मॉडनाइज किय गया था Android Experience को जो कि Human Interference Guidelines के अनुसार इसका Code Name Hello था और इसको इंक्लूट किया गया था जिसमें NFC सिस्टम सपोर्ट इसमें दिया गया था टेकनोलोजी के मामले में यह बहुत ही आंगे था इसमें अपडेटड बेब ब्रॉसर, Contact Manager, Social Network Integration का इसमें सपोर्ट दिया गया था इ इसमें Music Playback सपोर्ट था जिसको आप लॉक स्क्रीन से Music Playback में आपको इसा भी ट्रेक चेंज कर सकते थे इसमें बॉइसमें सपोर्ट भी दिया गया था और शेक्स रेकनाइजेशन पॉर डिवाइस उन्क्लॉकिंग जिसको आप फेश उन्लॉक जो कि आजकल बहुत जारा य फोन को अन्लॉक करने के लिए जो कि आइस क्रीम सेंडविच में पहले ही इंक्लूट किया जा जोगा था अब इसके बाद नमबर आता है एंड्रॉड जैलीवीन का जो कि तेंट वर्जन था जिसको गूगल ने रिलीज किया था इसमें दो बर्जन आय थे 4.1 और 4.3 1 4.2 इसके बीच में आया था इसमें एंड्रॉड वर्जन 4.1 4.2 4.3 4.2 को अक्टमबर 2012 रिलीज किया गया था 4.3 को जलाई 2013 रिलीज किया गया था चैलीवीन के जो बर्जन थे तो जलाई 2018 में यह सपोर्ट करना इसने बंद कर दिया क्योंकि गूगल प्ले एपस इसमें आप सपोर्ट नहीं करती है इसका मतलब यह नहीं है कि एंड्रॉड सिस्टम यूज नहीं होता है पर गूगल ने इसको सपोर्ट देना बंद कर दिय है क्योंकि इसमें गूगल एपस कमी सपोर्ट करने लगी थी इसलिए इसको अब एंड्रॉड बर्जन को किटकेट के इसके अपडेट और लॉलिप आप इसके बाद आने लगी थी तो इनके लिए गूगल तैयारी कर रहा था इसलिए इसको इसको अपडेट देना एप्लि रिलीज किया गया था सच्प्टैमबर तरी को इसको अपडेट के लिए उच जाता है जिसमें आपके 500! 1.2 ream hesmaid support करती थी में नेश लर्थ किया था इसको किटकट नाम दिया था इसका पहले जो नाम रखा गया था वह सेक्टैमबर 3.0 2013 को कंई लाएं पाई के नाम से इसको न्रिडूस किया था आज कल यह सिर्फ 7.8 पर्षेंट एंडोइड डिवाइस में ही यूज होता है इसको जैलीवीन के बाद रिलीज किया गया था जिसको वेटर परफॉमेंस के लिए और स्लो एंड डिवाइस जो कि आप कह सकते हैं कि कम रहें बाली डिवाइस के लिए इसको यूज किया गया था इसकी प्रफॉमेंस बेस्ट करने के लिए इसको दूज किया गया था जैलीवीन के बाद जो कि काफी अच्छा सक्सेसर एंडोइड के लिए साबित हुआ था और इसमीं डिस्की डिस्प्लेट नोग नाइन सिक्स्टी अब इसके बाद नाम आता है अंड्रोइड लाली पॉप का जो कि एंड्रोइड का गूगल वर्जन रिलीज किया गया था जो कि जून पचीज दोहजार पंद्रा दोहजार सोरी 2014 को रिलीज किया गया था इसमें आप ओटीए सपोर्ट ही मिलने लगा था ओटीए सपोर्ट के बाद इसमें गूगल प्ले सर्विस नेक्सस फॉन्स में इसमें दी गई थी जो कि एक फिप्ट मेजर अपडेट नवंबर तीम 2014 को आई थी यह बैसिकली देजान किया गया था गुल्टिंट परफॉर्मेंस को बैटर करने के लिए इसमें आपको इंटरफरेंस में इंक्लूड हुए थे वे इसमें आफिशली एया टी सपोर्ट को हटा कर आपको डाल्विक शपोर्ट दिया गया था जो कि अब्लिकेशन की परफॉर्मेंस को बैटर करने के लिए दिया गया था तोगी काफी हद तक स्टेवल और इसमें बैटरी को भी आप्टिमाइज किया गया था जिससे कि आपको बैटरी परफॉर्मेंस आपका हाई यह रहे है तो इसके बाद नाम आता है मार्श मेलो को जिसको अंडुड एम के नाम से भी जाना जाता है जो कि थैटींथ वर्जन है अंडुड का जिसका पहले बेटा वर्जन डिलूज किया गया था जो कि में आठाई 2015 को इसके बाद इसका ऑफिशली वर्जन अक्टुमबर 5 2015 को सबसे पहले यह डिवाइस अपडेट नेकसेस डिवाइस में आई थी कूगल की तरफ से मार्श मेलो मे फोकस किया गया था यूजर एक्सपिरियंस को और भी स्मूतर बनाने के लिए इसमें आपको लॉली पॉप के जो भी फीचर थे उनको और ज़्यादा फास्टर किया गया था इसमें आपको सभी नेविशन बाहर सभी आपको इसमें बिलने बाले थे इसमें बहुत ही अच् के डाटा को इसमें आप रख सकते थे माइक्रो एसडी कार्ड में इंटर्नल चेंगेस भी काफी किये गए थे और अभी तक उगल के अनुसार सेक्टेंबर 2018 तक 21.6% डिवाइस में एंड्रोइट मार्शमेलो यूज हो रहा है अब इसके बाद नाम आता है अंड्रोइट नोगट का जो की सेवंथ मेजर वर्जन था एंड्रोइट का इसके ऑफिशली वर्जन इसका 14 था और इजिनल वर्जन जो की एंड्रोइड ऑपरेटिंग सिस्टम की जहां से शुरुआ थोई थी ऑफिशली इसको किया गया था अगस्ट दुवजार सोलह को जो बर्जन डिलीज किया गया था उसकी सबसे फ़हली अफडेट आपको मिली थी एल जी वीक्वेंट इसका 14 यसमें आपको नोटेबल चेंज़ेश मिले थे इसमें आपको मल्टी टासक्किंग के लिए बैसीकली नोगट को इंक्रोडीउस कि गया था इसमें स्प्लेट स्क्रीन का सपोर्ट दिया गया तो जो कि पहले अभी तक एंडवर्ड बर्जन नहीं था इसका मतलब आप दो एपस को एक साथ यूज कर सकते थे इसमें ग्राफिक सपोर्ट जो कि रैधरिंग एपी आई के साथ जिससे कि आपको गेमिंग के मामले में आपको प्रफॉमेंस ओर अच्छी मिलने वाली थी और इसमें सेमलस सिस्टम अपडेट जो कि सभी सपोर्ट डिवाइस में आपको मिलने वाली थी गूगल के अनुसार अभी 29.3% डिवाइस में से यूज किया गया है और 10% डिवाइस में API 25 Android 7.1 परजन यूज किया रह है अब इसके बाद बार या थी Android Oreo की जो कि एट्थ मेजर अफडेट और 15 इसका ऑफिशल वर्जन था Android का इसकी अलफा बर्जन रिलीज हुआ था माज 2017 में और पब्लीकली इसको रिलीज किया गया था अगर्स 21 2016 कि इनकी मेजर अपडेट जिसमें इंक्लूड की गई थी इ यो इसमें वीडियो और पिक्चर और आप एक अप्लिकेशन साथ में यूज कर सकते थे इसमें को लूटूथ 5 सपोर्ट इसमें Android Go बर्जन भी सके लीज किया गया था जो कि लो हर्डवेर फोन्स के लिए इसमें इंक्लूड किया गया था इसको अभी तक गूगल के अनुस सब्सक्राइब कर रहा है और लोग इसे यूज कर रहे हैं दस पर्सेंट में 8.0 वर्जन इसका यूज किया गया है यूज कर रहे हैं लोग और 2 पर्सेंट डिवाइस में 8.1 वर्जन लोग यूज कर रहे हैं इस समय यह आपने जुलाई 23 2018 तक के हैं तरते Android Go की जो कि सबसे लेटिस्ट वर्जन हैं जो की फचली अनौंस हुआ था मश्च 7 2018 को वह इसका प्री वी कुछ दिनों तक दिखाय गया था इसको बेटा बर्जन रिलीज किया था इसका मार्च 8 2018 को सेकंड बेटा बर्जन जून 6 2018 को और फूर्थ बेटा बर्जन जिसको बेटा 3 वर्जन ज प्लस इक्स में इसको यूच किया गया था और सुनी एक्समीड एक्जेट 3 इसकी फ़र्श डिवाइब ती जिसमें इसको इंस्टॉल किये प्री इंस्टॉल दिया गया था एंगट 9.0 के गो एडिशन को इलिज किया गया था इसके साथ में जो की लो एंड प्रोक्रामिंड इसके लिए उच किया गया था इसके फीचर की बात करें तो इसमें अडेप्टेट बैटरी मैक्सिमाइज जो की बैटरी को आप एप्लिकेशन के साफ से कम ज्यादा कर सकते थे विक सेटिंग मैनू नोटिफिकेशन बार और बहुत इसमें चीज़ां थी और इसमें पावर करना चाहते हैं तो इसमें यह प्रफॉर्मेंस के लिए इंक्लूड किया गया था इसमें राउंडड आइकोन वाल्यूम स्लाइडर और तरह तरह के आप संजो कि आपको सब होम स्क्रीन पर ही मिल रहे थे जिससे क्या होम स्क्रीन पर रहते हुए कि इतनी सारी एप्स इस चर्मोर जो भी आप आइफोन एक्स में देखते थे वह आपको इसी एंड़ोइट डवाइस में मिले वाले थे तो आपको एंड़ोइट